नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं हड्डियों को मजबूत बनाने के कुछ gharelu nuskhe के बारे में, क्योंकि हड्डियाँ ही ऐसी चीज़ होती हैं दोस्तों जो हमारे पूरे शरीर का वेट उठाती हैं, वज़न उठाती हैं। जी हाँ, जैसे कि आप देखते हैं किसी भी गाड़ी का इंजन होता है और उसके पार्ट्स होते हैं तो उसमें हर चीज़ की महत्ता होती है। ठीक वैसे ही हमारी हड्डियों की महत्ता तो आप में से किसी से भी छुपा नहीं होगा। आप सभी जानते हैं कि हड्डियों में थोड़ा भी दर्द हो या फिर कमज़ोर हो तो कितनी प्रॉब्लम्स का हमें सामना करना पड़ता है, क्योंकि ये हमारे पूरे शरीर का वज़न भी उठाती हैं और हम स्वस्थ रहें, टाइट रहें, इसके लिए इनका स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आइए आज हम सभी gharelu nuskhe के बारे में जानते हैं, वो भी ऐसे जो कि आसानी से आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा और आपकी हड्डियों को मजबूत बनाएगा। जी हाँ, ऑस्टियोपोरोसिस ऐसा रोग है जो हड्डियों को उस बिंदु तक पतला और कमज़ोर कर देता है कि वे भंगुर हो जाती हैं और आसानी से टूट जाती हैं। अक्सर इसे मूक रोग कहा जाता है क्योंकि आप अपनी हड्डियों का कमज़ोर होना अनुभव ही नहीं कर पाते हैं। हड्डी एक सजीव ऊतक होता है जो पुनर्निर्माण की स्थायी प्रक्रिया में रहता है, अर्थात शरीर पुरानी हड्डी को हटा देता है जिसे हड्डी का क्षरण कहते हैं और उसे नई हड्डी से प्रतिस्थापित कर देता है। हड्डी का निर्माण, जी हाँ, इसे कहते हैं। अपनी आयु के मध्य यानी कि 30 से अधिकतर लोग प्रतिस्थापित होने के मुकाबले धीरे धीरे हड्डियों को अधिक मात्रा में खोना प्रारंभ कर देते हैं। परिणाम स्वरूप हड्डियां पतली हो जाती हैं और संरचना में कमज़ोर पड़ जाती हैं। वृद्ध जन, विशेषकर महिलाएं जिनकी हड्डियां आमतौर पर छोटी, हल्की और कम घनी होती हैं, उनमें ऑस्टियोपोरोसिस होने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। जी हाँ, शरीर की आधे से ज़्यादा हड्डियां हाथ और पैरों में होती हैं। हमारे शरीर का 14% वजन हड्डियों में होता है। इंसान और जिराफ दोनों के गले में बराबर हड्डियां होती हैं। पूरे शरीर में केवल एक हड्डी बिना जोड़ की होती है जो गले में पाई जाती है। जब हम 30 साल से ऊपर हो जाते हैं तो हमारी हड्डियां अपना घनत्व यानी ताकत खोने लगती हैं। शरीर में सबसे छोटी हड्डी कान की और सबसे बड़ी हड्डी जांघ की होती है। हमारे हाथ, कलाई और उंगलियों में 54 हड्डियां होती हैं जो लिखने, मोबाइल चलाने और पियानो बजाने वगैरह में आपकी मदद करती हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आइए अब जानते हैं हम वो नुस्खा जिसके सहारे आप अपनी हड्डियों को मजबूत बना सकते हैं। जी हाँ, वो असरकारक नुस्खा है बस नमक। जी हाँ, नमक का आपको उचित मात्रा में सेवन करना होता है और दिन में जब भी एक बार पानी पिएं तो ध्यान रखें उसमें थोड़ा सा नमक मिला लें, इसके बाद उस पानी को पिएं। और नमक के साथ आप एक चीज़ मिला सकते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण, वो है चूना। जी हाँ, खाने वाला जो चूना होता है पान में खाया जाता है, उस चूने को आपको पानी में मिला लेना है। कैसे मिलाना है या फिर दाल में भी मिला के खा सकते हैं, ये ध्यान रखें तीस की उम्र के बाद इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। एक गेहूं का दाना जितना होता है उतना सा या फिर राई के दाने के बराबर आप चूना लेकर के उसको पानी में घोल बना लीजिए या फिर अपने खाने में डाल लीजिए और उसको खा जाइए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी हड्डियाँ जीवन भर के लिए स्वस्थ रहेंगी, मजबूत रहेंगी। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।